नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ Formulas डिस्कस करेंगे Newton's Rings के रिगार्डिंग। प्यारे व्यूअर्स देखिए, हम लोगों ने पिछले कुछ वीडियोस में तीन चार वीडियोस डिस्कस किया है Newton's Rings के रिगार्डिंग, है ना। एक में हम लोगों ने क्वेश्चन लिया था कि भाई Newton's Rings जो है वो इवेनली स्पेस्ड नहीं होता है, है ना, है ना, क्यों नहीं होता ये हम लोग देखे। उसी के साथ सेंट्रल डार्क स्पॉट क्यों होता है ये भी हम लोग देखे। ओके, फिर Newton's ring in reflected light and transmitted light ये भी देखे और एप्लीकेशंस को देखे। तो इन चारों वीडियो में हम लोगों ने जितने भी Formulas को देखा था वो सबको यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, नोट डाउन कर लेंगे। ओके, और इन सबको आप भी नोट डाउन करके रखिए ताकि ये जो Formulas है ये आपको हेल्पफुल हो सके। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, Newton's rings in reflected light. Okay, इसमें हम लोगों ने जो जो चीज़ें देखी थी उन सबको यहाँ पर एक बार मेंशन करेंगे। देखिए पहले हम लोग कंडीशंस देखते हैं। ओके, कंडीशन, ठीक है, कंडीशन, अगर आप कंडीशन देखना चाहते हो डार्क फ्रिंज का रिफ्लेक्टेड लाइट के केस में, ओके, तो वो हमें मिला था two T is equal to M lambda, ठीक है। टी यहाँ पर थिकनेस है, एम आपका ऑर्डर है और लैम्डा वेवलेंथ जो आप लाइट का यूज करोगे। वही ब्राइट फ्रिंज के लिए जो कंडीशन होगा वो क्या होगा, ओ माफ कीजिएगा यहाँ पर ब्राइट होगा, B R I G H T होता है। ओके, ब्राइट फ्रिंज के लिए जो कंडीशन होगा वो क्या होगा, वो कंडीशन होगा आपका कुछ इस प्रकार से, two T is equal to two M plus one lambda by two. Okay, ये होगा आपका ब्राइट फ्रिंज का कंडीशन, ठीक है। ये कंडीशंस हो गया रिफ्लेक्टेड लाइट के केस में। अगर हम लोग रेडियाई की बात करें तो रिफ्लेक्टेड लाइट के केस में देखिए डार्क रिंग का जो रेडियाई होगा, ओके, इसका रेडियाई हमें क्या मिलता है, एम रिंग का वो मिलता है under root M lambda R मिलता है। तो इसको देख करके आप एम रिंग के लिए क्या कर सकते हो, डायमीटर लिख सकते हो, जो होगा आपका two under root M lambda R, ठीक है। ये डार्क रिंग का केस है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर आप ब्राइट रिंग के लिए ये लिखना चाहो तो आपको क्या मिलेगा, देखिए थोड़ा कलर बदलते हैं यहाँ पर, देखिएगा bright ring B R I G H T, ठीक है, ब्राइट रिंग, ब्राइट रिंग के लिए अगर आप डायमीटर लिखते हो रिफ्लेक्टेड लाइट के केस में तो वो आपको मिलेगा D M is equal to two under root, okay, two M plus one lambda R by two, ये मिलेगा आपको, ठीक है। ये आपका डायमीटर हो जाएगा किस केस में, रिफ्लेक्टेड लाइट के केस में ब्राइट रिंग का, ठीक है। ओके, तो ये इतना सारा चीज़ आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। एक तो डार्क, डार्क फ्रिंज का कंडीशन, ब्राइट फ्रिंज का कंडीशन, ओके, आपका जो डार्क फ्रिंज है, ओके, या फिर जो डार्क, डार्क रिंग है उसका रेडियस का फॉर्मूला, उसका जो डायमीटर है, ओके, उसका फॉर्मूला डार्क रिंग के लिए और ब्राइट रिंग के लिए दोनों के लिए, ठीक है ना। अब आते हैं कहाँ पर हम लोग, ट्रांसमिटेड लाइट के केस में। देखो ट्रांसमिटेड लाइट में यहाँ पर जो, जो भी चीज़ देखे हैं रिफ्लेक्टेड में उसका अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। ट्रांसमिटेड, ओके, ट्रांसमिटेड लाइट के केस को यहाँ पर एक बार देख लेते हैं ताकि, है ना, सारी चीज़ें क्लियर रहे। तो कंडीशन पहले देख लेते हैं। देखिए कंडीशन में क्या हो जाएगा, पहले डार्क फ्रिंज देखते हैं।
Dark fringe, okay, dark fringe के लिए कंडीशन ये वाला हो जाएगा ट्रांसमिटेड में, तो आपका हो जाएगा two T is equal to two M plus one lambda by two. Okay, ये डार्क फ्रिंज का कंडीशन हो जाएगा आपका। अगर आप यहाँ पर, अ, ब्राइट फ्रिंज के लिए लिखना चाहो तो क्या आएगा, देखिए यहाँ पर bright fringe, okay, bright fringe के लिए लिखेंगे तो हम लोग को मिलेगा two T is equal to M lambda. अब देखिए कंडीशन जो था आपका ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस का वो यहाँ पर अपोजिट हो गया है, ठीक है। थोड़ा कलर बदलते हैं क्योंकि ये भी कलर थोड़ा सा डाउन लग रहा है, ठीक है। अब थोड़ा रेडियाई देख लेते हैं, ठीक है। रेडियाई, रेडियाई देखिए इस केस में अगर आप, अ, रेडियाई लिखना चाहते हैं ब्राइट रिंग का, ठीक है, अ, एक मिनट, हाँ, ब्राइट रिंग का अगर आप, अ, अ, रेडियाई लिखना चाहते हैं, ब्राइट रिंग या ब्राइट फ्रिंज जो इच्छा हो आप लिख सकते हैं, वो आपको मिलेगा आर एम स्क्वायर, मतलब एमथ, एमथ जो आपका ब्राइट रिंग होगा, ठीक है, वो होगा आपका एम लैम्डा आर, ठीक है। आप इसको इधर ले आएंगे, देखिए कंडीशन उल्टा हो गया, यहाँ पे डार्क रिंग का था ये वाला, यहाँ ब्राइट रिंग का हो गया। वही अगर आप डार्क रिंग के लिए लिखना चाहें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डार्क रिंग के लिए R M square is equal to two M plus one, okay, two M plus one lambda R by two, ये हो जाएगा। अब इसी से आप क्या कर सकते हैं, डायमीटर भी लिख सकते हैं। क्या करना है, डायमीटर अगर आपको लिखना है ब्राइट रिंग का तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, है ना। डा-, अ, डार्क रिंग का लिखना है तो इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो ये आपका ट्रांसमिटेड का केस हो गया। अब हम लोग क्या देखते हैं, थोड़ा सा एप्लीकेशन जो था उस केस में हम लोगों ने दो Formulas देखा था, एक आपका वेवलेंथ के लिए, ठीक है, वेवलेंथ ऑफ लाइट, ठीक है, वेवलेंथ के लिए देखा था, वो था आपका lambda is equal to D M plus P square minus D M square by four P R, जहाँ पे पी जो है ये वाला पी का वैल्यू है, ठीक है। अब इस पी का वैल्यू कैसे पता करते हैं, कुछ नहीं करना है आपको, क्या करना है, सिंपली लिखना है क्या, S, D M plus P is equal to D M. अब आपको यहाँ पर देखिए इस डी एम की मदद से एम का वैल्यू मिल जाएगा, वो एम का वैल्यू यहाँ पर आप रखोगे, ठीक है, तो आपको पी का वैल्यू पता चल जाएगा, क्योंकि क्वेश्चंस में तो हमें जो है इसका वैल्यू गिवन होगा डी एम प्लस पी का, ठीक है, और डी एम का भी, है ना, क्योंकि ये एम जो आपका ऑर्डर है रिंग का, तो वो वैल्यू गिवन होगा, उससे आप पता कर लेंगे, ठीक है ना। इस तरीके से कंपेयर करके ही पता कर सकते हैं। और बहुत बुक्स में यहाँ पर पी के जगह पर एम माइनस एन रहता है, ठीक है, क्योंकि वो हम लोग यहाँ पर एम प्लस पी के फॉर्म में लिए हैं, वो लोग एन और एम एन, एन और एम के फॉर्म में लेते हैं, तो उस प्रकार से भी वो फॉर्मूला भी थोड़ा ईजी होता है, ठीक है। अब जो यहाँ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का देख लेते हैं थोड़ा सा, refractive index, refractive index mu, ठीक है, उसका फॉर्मूला कुछ इस प्रकार का आता है, D M plus P square in air minus D M square, ये भी आपका एयर का ही है, D M plus P square liquid, D M square liquid, ठीक है। तो ये सारे Formulas को आपको ध्यान रखना, ये सारा Formulas Newton's Rings के रिगार्डिंग है, ये आपका रिफ्लेक्टेड लाइट के लिए, ये पूरा, ये आपका ट्रांसमिटेड लाइट के लिए, और ये आपका एप्लीकेशंस। प्यारे व्यूअर्स, अगली वीडियो से हम लोग क्या करेंगे, दो पार्ट्स में, अ, कुछ टोटल सेवन या एट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे, बेसिक प्रॉब्लम्स जो आपको यूनिवर्सिटी लेवल पर हेल्प करेगा, ठीक है। तो चलिए अगली वीडियो मिलते हैं।